आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर BHU में बीकॉम ऑनर्स के लिए एंट्रेंस एग्जाम देंगे, उनके एंट्रेंस टेस्ट के सिलेबस के बारे में हम बात करेंगे। साथ ही ये भी ऐड कर दें कि BHU में जो बीकॉम का पेपर होता है उसमें बीकॉम्स के लिए भी होता है और दूसरा BCom honours financial market and management के लिए भी होता है। अब हम बात करते हैं कि आपका कितना टाइमिंग मिलेगा, किस टाइप से आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा, कहाँ कहाँ से पूछा जाएगा उसके बारे में, क्योंकि बेसिकली आपको सिलेबस के बारे में बताया जा रहा है, ये सिलेबस पे ही रहेगा। सो, आपको जो टाइमिंग मिलेगा वो टोटल 150 मिनट्स मिलेगा। 150 का मतलब आप समझ सकते हैं, टू आवर्स थर्टी मिनट मिलेगा। इसके साथ ही आपके जो एमसीक्यू भी रहेंगे वो उतना ही रहेंगे, यानी 150 एमसीक्यू भी रहेंगे और 150 आपको टाइमिंग भी मिलेगा। लेकिन 1 मार्क्स जो होगा वो आपके फोर, ये सॉरी वन एमसीक्यू जो होगा वो 4 मार्क्स का वेटेज के बराबर होगा। इसका मतलब ये कि 150 is equal to 600 marks का होगा और 600 में एटलीस्ट आपको मिनिमम 50% से लेकर के 70% के बीच में आपको मार्क्स लाना है सिलेक्शन लेने के लिए, खासकर BHU में। आते हैं अब आपके पॉइंट पे। देखा जाए तो इसमें ये साफ का कहना है इनका कि fifth, multiple choice question 15 each from question section 1 2 3 4 5, uh, 6, यानी टोटल 6 हो गए। एंड इसके अलावा अभी आगे भी मेंशन है। अभी फिफ्टीन, 15 किससे से पूछा जाएगा, जैसे, अ, 1 पे अगर देखेंगे तो अकाउंटेंसी से 15 मार्क्स के पूछे जाएंगे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से 15 मार्क्स का, फाइनेंशियल मार्क्स से, मार्केट से 15 मार्क्स का, एंड इकोनॉमिक्स से 15 मार्क्स का, मनी एंड बैंकिंग से 15 मार्क्स का, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स में जैसे profit loss, simple compound interest, time and distance, ratio proportion, powers and exponent, इससे जो है आपके, अ, 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। And again 10 question from arithmetic arithmetic and expression, equation with one variable, algebraic formula, basic application for algebra, ये इससे 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो मैंने आपको अब तक बताया, यहाँ से लेकर यहाँ तक अलजेब्रा तक। अब इसके बाद अगेन 5 क्वेश्चन जो है, 5 question from algebra, business organisation and business, uh, management, business environmental, मतलब गर्दा उड़ा के क्वेश्चन पूछा जा रहा है। And 6 question from computer basic, 9 question from current affair and economic, current economic affair से पूछा जाएगा। तो बेसिकली आपके ये सिलेबस रहेंगे। अब आपको समझना होगा इसमें आपके पेपर तो एक ही होंगे जैसे बीकॉम्स के लिए और फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए, लेकिन आपका मार्क्स डिसाइड करेंगे कि आपको क्या मिलेगा। अब अगर इसमें बात करें तो सोर्सेस क्या अपना सकते हैं, बड़ा सिंपल, ये जो भी टॉपिक्स है आपको सारा 11 12 में ही आपको दिखेगा, तो आपको उसको दबा के पढ़ लेना है। एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के लिए एसएससी लेवल का अगर आप बुक खरीद रखे हैं कोई भी मैथ्स का बुक, तो वो पढ़ लीजिए, या अगर यूट्यूब पे अवेलेबल हो तो वो पढ़ लीजिए, काफ़ी होगा। एंड इसके अलावा इसमें जो मैथ्स का जो सेक्शन है वो ज़्यादातर जो है बेसिक ही है, बट ये कि फिर भी आपके पास नॉलेज का होना ज़रूरी है, तभी आप इसको क्वालिफाई भी कर पाएंगे, अदरवाइज मुश्किल होगा। एंड आगे ये है कि आगे किसी खास टॉपिक पे वीडियो चाहिए कमेंट कर दीजिएगा, लेकिन आपके सिलेबस ये डायरेक्ट इन्होंने अकाउंटेंसी का नाम दे दिया है, आपको अकाउंटेंसी से ढंग का नॉलेज होना ही चाहिए। और अगर क्वेश्चन पेपर एसेस होने की, एसेस करने की कोशिश करिए, क्योंकि वहाँ से आपको कंप्लीट आइडिया लग जाए कि एक्चुअल में पूछ क्या रहा है। Thank you for watching this video.